नमस्कार दोस्तों आज हम लोग एयर पॉलूशन वायू प्रदूशन के बारे वे चर्चा करेंगे लास्ट वीडियो में मैंने परियावरन ये प्रदूशन की चर्चा की थी जिसमें ये बताया था कि प्रदूशन बेसिकली उस चीज को कहते हैं जो कोई भी अवांशित सबसे पहले हम ये जानेंगे कि वायू प्रदूशन वायू प्रदूशन बेसिकली होता क्या है तो जैसा कि आप देख पा रहे हो कि इस मास पस लिखा है कि येर पॉलूशन में बीदिफाइंड as the presence of any solid, liquid, or gaseous substance including noise and radioactive radiation in the atmosphere in such concentration that may be directly and indirectly injurious to human or other living organism, plants, property or interference with the normal environmental processes अब समझ सकते हैं कि वायू में किसी भी हानिकारक थोस, तरल या गैस का जिसमें आवाज या ध्वनी तथा रेडियो धर्मी भी किरण भी शामिल है इतनी मात्रा में मिल जाना जो परत्यक्ष या और परत्यक्ष रूप से मानों और अन्य जिवधारियों को नकार आत्मक रूप से प्रभावित करता है वायू परदूशर कहलाता है इनके कारण पौधे, संपत्ति और पर्यावरण की श्वभाविक प्रक्रिया में भी बाधा उत्तपन होती है मतलब या कि एर पॉलूशन बेसिकली वही चीज है कि अवांचित पदार्थों का हवा में मि सिंपल वर्ड में अगर कहें तो अन्डिजारेवल मिटेरियल्स जब एर में मिक्स होता है तो एर पॉलूशन उसको कहा जाता है अब यहां वायू प्रदूशर के टाइप की अगर हम चर्चा करें तो हम उसे मोटे तोर पे दो पार्टों में बाते हैं सबसे पहला जो है व जैसे कई सारे कैसे जाते हैं अब इसको एक एक करके हम असपस्ट करते हैं सबसे पहले हम आते हैं पार्टिकुलेट पॉलूटेंस पे पार्टिकुलेट पॉलूटेंस की अगर हम बात करें तो यह बेसिकली जो है धूल या कालिक या राख जो इसको हम कहते हैं जो इंडर् संस में इसका रहता है अगर हम बात करें पार्टिकुलेट जो मिलता है एयर में अगर उसका डाइमीटर 0.02 माइक्रो मीटर से कम हो और वो एरोसल में मिला हो और कोई व्यक्ति उसको सांस के तहत या किसी तहत उसके अंदर चला जाए तो वो हामफुल होता है वो कहीं न कहीं नुक्सान पहुंचाता है यह जो मेजर सोर्स है SPM का या Suspended Particulate Matter का यह बहुत सारे सोर्स है जिसमें सबसे महत्पूर्ण सोर्स वहकिल्स हो जाता है पावर प्लांट्स होते हैं जो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी आप देखते होंगी कि वहाँ धूल कर वगर हमेशा उड़ते रहता है तो वो सब होता है वाइल रिफाइनरी, रेलबे यह सब जो हैं यार्ड हो गए मार्केट प्लेस या इंडस्ट्रीज हो गए तो यह सब जो रीजन है यह बिसिक सोर्स है जो पाटिकुलेट पॉलुटर्स के मुख सुरुत माने जाते है उसके बाद अगर हम बात करें हवा में उड़ती राग जिसको फ्लाइस भी कहा जाता है जो बैसिकली आप देखते होंगे कि कोल वर्निंग जो पाउर प्लांट होता है वहाँ पे फ्लाइस होता है या इंट वगएरा का निर्माड होता है तो उसमें भी फ्लाइस उड़ता है या लैंड फिल मेटेरियल होता है उसमें भी यह होता है तो यह सब जो फ्लाइस मेटेरियल है ये डायेक्टली हूमन के रिस्परिटरी सिस्टम को उसके पर्वाविट करते हैं लंग्स को इंफेक्ट करते हैं साथी साथ वेजिटेशन पे भी प्रभाव डालते हैं जैसे एक सिंपल मैं आपको चीज बताता हूँ कि वेजिटेशन जो होता है या जो परकृतिक बनस्पती होती है उसको मुख्य तौर पे पत्तियां जो है वो उसके भोजन बनाने का कार्य करती है अगर डस्ट जो है उनकी पत्तियों पे जम जाता है तो वह कहीं ने कहीं उनके प्रकृतिक बाधित होती है वो धीरे-धीरे उनको निगेटिव इंपक्ट डालता है और पौधे धीरे-धीरे सूख जाते है उसके बाद जो अगला पार्ट है वो है सीसा तथा अनिधातों के कर्ण लेड या अधर मेटल पार्टिकल्स तो इसमें सबसे पहले जो आता है वो आता है tetra-ethylate टे-ट्रा-い-thylate या सीसा जो होता है बैसिक ली वो पेट्रोल में यूज होता है ताकि गारियों का जो है easy way में running हो सके उसका smooth way में चल सके और जब ये गाडिया चलती हैं तो exhaust 5 जिसको हम लोग silencer वगेर भी कहते हैं उससे ये निकलता है और हवा में mix हो जाता है चुकि ये काफी छोटा होता है तो हवा में easily mix हो जाता है और जब व्यक्ति उसको inhale करता है यानि जब उसको सांस के थूरू व्यक्ति के शरीर में जाता है तो काफी दुष्प्रभाव उसके हैं जो बेसिकली रेड बलड को सेल बनने में बाधा होता है उसका इफेक्ट किड्नी पर होता है इवेन उसका इफेक्ट जो है बच्चों पर जादा पड़ा तो उनकी बुद्धी कमजोड हो जाती है वो मतलब एक तरह से आपका सकते जो भी मेटल एक्टिविटी होती है वहां पे जो डेस्ट उड़ता है या जो उसका डिपोजिशन होगा माइनिंग ऑपरेशन होगा उससे जो भी राख वगरा निकलेगा वो कहीं न कहीं वहां के प्लांट्स को नुक्सान पहुंचाता है और हवा में प्रदूशन भी फै प्रभाव डालते हैं अब अगर हम आते हैं यहां पर आप देख पा रहे होंगे गैसियस पॉलुटेंट्स के बारे में तो गैसियस पॉलुटेंट्स जो बैसिकली पावर प्लांट इंडस्ट्री या डिफरेंट टाइप ओ वेकिल से जो निकलते हैं उसको गैसिस है जैसे carbon monoxide carbon dioxide है sulfur compound है sulfuric acid वगेरा हो गया nitrous oxide हो गया hydrocarbon हो गया SPM भी यहां पर दिया हुआ है solid liquid dust वगेरा मिल जाता है fibers cotton wool में भी मिलता है तो यह जो सारे आपके pollutants है वो different source से निकलते हैं और यह कहीं न कहीं harmful होते हैं और यह जो है हम जो है मनुश्य के respiratory system को स्वसंतंत्र को परभावीत करता है visibility को परभावीत करता है उसके आलावे जो है आपके RBC को परभावीत करता है अस्थमा पेसेंट या फिफडे को परभावीत करता है आंख में समस्या उत्पन होती हैं क्षास कर लंक्स डिजीस काफी तीजी से फैलते हैं अगर बात करें तो सब से पहला इंपक्ट ऐलर्जी है जैसे कफोलोगों को होता है जैसे दिल्ले में अक्सर अपनों को सुनता है कि मैकसिम में को पर दूसर से खांसी हो जारी है तो ये खांसी क्या है विसकली ये खांसी बिसकली अलर्जी खांसी है जो कहीं ने कहीं उस पॉलुशन से आता है अस्थांस लेने में तकलिफ होती है तो अस्थमा होता है इस वेस्टस माइनिंग में जो वरकर लगे होते हैं उनको जो रोग होता है उसको ब फुस फुस रोग कहा जाता है एंथ्राकोसिस या नियूमो कोनियोसिस कहा जाता है इसे क्लिए नियूमोनिया टाइप होता है जिसमें सांस लेने में काफी तकलिफ होती है और कई बार हर्ट फैलियोर भी हो जाता है इस कंडिशन में इसके अलावे अधर इंपैक्ट जो है व क reciprocate कि पार्ट में बाठोड़ के देख सकते हैं पहला को इंटरनेशनल लॉग क्या बना दूसरा नेशनल लॉग क्या बना तीसरा हम इंडिविजुलिक क्या कर सकते हैं तो अगर इंटरनेशनल लॉग की बात करें तो एक पोलुशन पर काफी लॉग बने हैं जिसमें सबसे आपको देख पा रहे होंगे कि लिस्ट है इसकी बिशेश जानकारी आपको इसके पार्टिकुलर बेव साइट पे भी मिल जाएगा जिसमें एयर पॉलूशन के लिए ट्रांस बॉंडरी एक्टे काया था कंवेंशन 1979 जेनेवा में हुआ था इसके अलावे सिकागो कंवेंशन हुआ था सिभी लेवियेशन पे जिसमें यह कहा गया था कि जो हेलिकॉप्टर या जो हवाई जहाज में जो तेल वगए रही होते हैं वो फ्योल जो है काफी परदूसन करते हैं तो इसको कैसे कंट्रोल किया जाए इसके अलावे उनाइटेड नेशन फ्रेंबर्ग कंवें क्लाइमेट चेंज न्यू यॉर्क में 1992 में हुआ था जिसमें क्योटो प्रोटकॉल पर इस एग्रिवेंट की भी चर्चाबाद में की गई जो लो कार्वन एमिशन की बात करता है उसके बाद वह जोन को लेके समझ्चा हुई थी तो इस पर भी कंवेंशन हुआ मौंट्रि सारी जो चीजें हैं कहीं न कहीं एर पॉलूशन से ही डिरेक्ली इंडिरेक्ली रूप से संबन दीत है अगर भारत में नेशनल लाओ की बात करें तो सबसे पहले नाइंटी एटीवन में आता है एयर प्रिवेंशन और कंट्रोल ऑफ पॉलूशन एक्ट बाद में उसको 87 मे इसके अलावे हैजार्डेस वेस्ट या सी रिसाइकिल प्लास्टिक मैने फैक्षर या यूजेज जो रूल आया है इसमें भी प्रदूशन को रोकने की बात कहीं गई है अगर हम अपनी बात कहें कि हम लोग क्या एक्शन लेश्यक्ते हैं तो इसमें सबसे पहले कि हम जो भ कोल बेस्ट ज्यादा है तो अगर जितना जादा एनरजी एफिसीन्ट होगा तो कंजप्शन आटोमेटिकली कम होगी तो इंडिरेक्टली रूप से फाइदा होगा दूसरा की पब्लिक ट्रांस्पोर्ट यूज करें कार पूल करें मतलब तेली वेकिल निकालने की ज़रू कोर्मेंटल फ्रेंटरी जो है पेंस या क्लीनिंग प्रोड़क्ट यूज करें वुड की जगह हम निच्रल गैस यूज कर सकते हैं इसके अलावे पब्लिक और कॉम्मेनिटी में अवेरनेस फैलाएं कि कैसे हम यह पॉलूशन को कंट्रोल कर सकते हैं क्योंकि से संतुलन बना के आगे बढ़ा जाए और कहीं न कहीं नियोडिटर्मिनिजम का जो कॉंसेप्ट है उसको लागू किया जाए ताकि बहतर तरीके से हम परियावलन का सरक्षन कर सकें उसको बचा सकें तो बैसिकली यह ओवराल आपको एक ब्रॉड व्यू है जो यह पॉलू से किस टाइब का रोग होता है तो यह सारी चीजें आप ध्यान में रखेंगे आई होप आपको यह अच्छा लगा होगा नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बोटर पॉलूशन पर चर्चा करेंगे बहुत बहुत धन्यबाद आपका दिन सुभू